Hello students, कैसे हैं आप सभी? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। देखिए, आज इस वीडियो में हम करेंगे exercise 1.6, class 9th है, Ncert बुक है। और यहाँ पर इस वीडियो में exercise 1.6 के आपको सभी questions का solution मिल जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा। इससे पहले जो एक्सरसाइज थी 1.5 तक हम कर चुके हैं उनको, अभी 1.6 है। Question number first, find 64 raise to power 1 by two. That means इस 64 की पावर कितनी गिवन है, 1 बाई टू। अब इसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि 64 को मैं पावर 2 के रूप में कन्वर्ट करूँगा। दैट मीन्स मैंने 64 के पहले क्या बनाए, प्राइम फैक्टर। आप लोग डायरेक्ट भी कर सकते हैं, जिन बच्चों को मालूम हो कि 64 को, देखो नीचे जो पावर है ना 1 बाई टू, दैट मीन्स 64 को आपने कन्वर्ट करना है पावर 2 की फॉर्म में। तो हम क्या लिख सकते हैं इसको, 8 की पावर 2 मल्टीप्लाई बाय ये 1 बाई टू। 64 को हम क्या लिख सकते हैं, 8 की पावर 2, क्योंकि 8 की पावर 2 जब आप सोल्व करेंगे 8 मल्टीप्लाई बाय 8 तो कितना आएगा, 64 आएगा। ठीक है, तो ऐसे आपने कन्वर्ट करना है, 8 की पावर 2 मल्टीप्लाई बाय ये पावर 1 बाई टू, 2 से 2 कैंसिल आउट हो गया, कितना आ गया आपका 8, 8 आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट था। आप ऐसे प्राइम फैक्टर बना के भी अपनी पावर निकाल सकते हैं कि कितनी पावर इसको लिखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है सेकंड क्वेश्चन, 32 रेज टू पावर 1 बाय फाइव। अब 32 को किसी ना किसी की पावर कितना लिखना है, 5 लिखना है। दैट मीन्स 32 को मैं लिख सकता हूँ 2 की power 5 multiply by 1 by five. That means 5 से 5 कैंसिल हो गया, कितना आ गया 2, 2 आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड, 125 रेज टू पावर 1 बाय थ्री। तो 125 को लिखेंगे हम 5 की power 3 multiply by 1 by three, तो 3 से 3 कैंसिल हो गया, आंसर कितना आ गया आपका 5 आ गया। बस आपने ये ध्यान रखना है कि जितना नीचे है ना इस नंबर को उतनी ही पावर बना के लिखनी है आपने। तो 125 को मैं क्या लिख सकता हूँ, 5 की पावर 3। ठीक है, 5 को आप 3 टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे, 5 मल्टीप्लाई 5 मल्टीप्लाई 5, देन कितना आएगा 125। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, Second, find nine raise to power three by two. अब देखो यहाँ पर इस नंबर को देखना है नीचे वाले को टू, दैट मीन्स नाइन को मुझे पावर टू के फॉर्म में लिखना है, तो कैसे लिखेंगे, थ्री की पावर टू, थ्री की पावर टू और मल्टीप्लाई बाय ये three by two as it is रहेगा, टू से टू कैंसिल आउट हो गया, थ्री की पावर थ्री बच गया, तो थ्री की power three that means three multiply three multiply three, three three ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, आंसर आ जाएगा। ठीक है। Question number second, thirty two raise to power two by five. Thirty two को पावर लिखेंगे, टू की power five multiply two upon five, five से फाइव कैंसिल आउट हो गया, टू की पावर रह गया two, that means two multiply two four answer. Question number third, sixteen raise to power three by four. अब सिक्सटीन को पावर फोर के फॉर्मेट में लिखना है, तो इसको लिखेंगे हम टू की पावर फोर, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, दैट मीन्स सिक्सटीन आ गया, टू की power four multiply three by four, four से फोर कैंसिल आउट हो गया, क्या बचा, टू की पावर थ्री रह गया, तो टू की पावर थ्री आंसर कितना आएगा, एट, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा eight. Question number four, one twenty five raise to power minus one by three. तो अब देखो थ्री के फॉर्मेट में लिखना है, तो फाइव की पावर थ्री, फाइव की पावर थ्री कितना हो जाएगा, one twenty five and multiply by minus one by three, three से थ्री कैंसिल आउट हुआ, फाइव की power minus one, that means ये आ गया वन बाय फाइव आपका आंसर आ गया। ठीक है, अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, simplify से रिलेटेड क्वेश्चन है। फर्स्ट, इससे पहले आप ये एक इम्पोर्टेंट टॉपिक मैंने यहाँ लिखा है लाइन, ये अपना राइट डाउन करनी है सभी बच्चों ने नोटबुक में और ध्यान में रखना है। जब बेस सेम हो और मल्टीप्लाई हो तो पावर क्या हो जाती है, ऐड हो जाती हैं। बेस क्या होना चाहिए, सेम, और मल्टीप्लाई है तो पावर क्या हो जाएंगी, ऐड। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक बार बताता हूँ, यदि मान लो मेरे पास है सेवन की पावर टू और मल्टीप्लाई है थ्री की पावर टू, ये नहीं लिखना आपने, ठीक है, ये किसी बच्चे ने नहीं लिखना है, ये मैं आपको जस्ट एक समझा रहा हूँ सिर्फ। सेवन की पावर टू मल्टीप्लाई सेवन की पावर थ्री, इस तरह से। तो देखो सेवन ये क्या कहलाता है, बेस, ठीक है। अब बेस सेम है, यहाँ भी सेवन है, यहाँ भी सेवन है, ठीक है, और पावर क्या है, एक ये टू है, एक थ्री है, तो आंसर क्या आएगा आपका, इन दोनों बेस में से एक बेस लिखो और पावर को क्या कर दो, plus two plus three, that means answer will be seven raise to power five.
ठीक है, समझ आया सभी को? इसको बेस बोला जाता है, मतलब दोनों नंबर जो मल्टीप्लाई हो रहे हैं वो सेम है, तो पावर क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी। देखिए कैसे, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है थर्ड का, two raise to power two by three multiply two raise to power one by five. Base same है, दोनों नंबर सेम है ना, टू एंड टू यहाँ भी, और मल्टीप्लाई भी हो रहे हैं, दैट मीन्स ये दोनों पावर क्या करनी है आपने, प्लस करनी है, ऐड करनी है। तो दोनों में से एक बेस लिखेंगे टू और ऊपर पावर थी टू बाई थ्री प्लस हो गई वन बाई फाइव, तो टू एज इट इज़ रहा, टू बाई थ्री और वन बाई फाइव, थ्री और फाइव का एलसीएम लेंगे, फिफ्टीन आया एलसीएम, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन एंड फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, थ्री वन ज़ा थ्री, इसको आप सोल्व कर लेंगे, ये आ गया thirteen upon fifteen, two raise to power thirteen upon fifteen आपका आंसर आएगा। Question number second, one upon three raise to power three and whole power है सेवन, ठीक है, तो वन अपॉन थ्री की पावर थ्री है, अपॉन में है, जब ये ऊपर जाएगी तो पावर कैसी हो जाएगी, नेगेटिव, तो थ्री की पावर आ गई माइनस थ्री और पावर ऊपर है सेवन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, दैट मीन्स थ्री की होल पावर कितनी आ गई, माइनस ट्वेंटी वन। ये आपका टोटल आंसर आएगा थ्री की power minus twenty one. Second question हो गया। थर्ड क्वेश्चन देखिए, अब ये यहाँ पर है third, eleven raise to power one by two upon eleven raise to power one by four. Upon में कोई चीज़ होती है तो आप लोगों को पता होना चाहिए वो क्या हो रहा है, डिवाइड। अब यहाँ पर देखिए नोट, जब बेस सेम हो और डिवाइड हो तो पावर क्या हो जाएंगी, सबट्रैक्ट हो जाएंगी। ठीक है, बेस सेम है, देखो दोनों नंबर इलेवन इलेवन और अपॉन का मतलब डिवाइड हो रहे हैं, तो पावर क्या करनी है अब आप लोगों ने, माइनस करनी है। तो यहाँ लिखेंगे इलेवन, दोनों बेस में से एक लिखा eleven and one by two minus one by four, four and two का एलसीएम आ गया फोर, सोल्व किया इसको तो कितना आया मेरे पास, two minus one, that means eleven raise to power one by four इसका आंसर आ गया। ठीक है, बहुत इजी है, बस आप ये चीज़ ध्यान में रखेंगे, यदि बेस सेम है और डिवाइड हो रहे हैं देन पावर क्या करनी है आपने, सबट्रैक्ट करनी है। क्वेश्चन नंबर फोर देखो डिफरेंट है, सेवन की power one by two multiply eight की पावर वन बाई टू। अब यहाँ आप क्या देख रहे हैं, बेस डिफरेंट है लेकिन पावर क्या है, सेम है। जब ऐसी सिचुएशन आ जाए कि बेस अलग अलग है और पावर सेम है, तो जो आपको कह रहा है जैसे मल्टीप्लाई करवा रहा है तो पहले दोनों बेस की मल्टीप्लाई कर लो, सेवन एंड एट दोनों की मल्टीप्लाई की कितना आया फिफ्टी सिक्स एंड इनकी पावर आ गई वन बाई टू। पावर को कुछ नहीं करना है, सेम पावर है, एज इट इज़ आपने राइट डाउन कर देनी है।
बस बेस की मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है। ये इस कंडीशन में था। क्वेश्चन नंबर फाइव, ये मैंने अपनी तरफ से लिया है, आपकी बुक में नहीं है। सिक्सटीन की power one by three divided by two की पावर वन बाई थ्री। अब देखो डिवाइड हो रहे हैं, लेकिन बेस क्या है, डिफरेंट है। दैट मीन्स आप क्या करेंगे, जो सिक्सटीन है उसको टू से पहले डिवाइड कर लेंगे। कितना आया, सिक्सटीन को टू से डिवाइड किया तो एट, दैट मीन्स एट और ये पावर आ गई one by three as it is, ठीक है। इनको आप इस टाइप से करेंगे ऐसे questions को। क्लियर है सभी को? तो आई होप कि आप सभी को ये एक्सरसाइज अच्छे से समझ आ गई होगी। ये सभी questions आपने फेयर नोटबुक में राइट डाउन करने हैं। Okay, bye.